शासकीय माध्यमिक विद्यालय झरेर में क्लासों की वजह टॉयलेट के सामने बिठाए जा रहे बच्चे, कक्षाओं में फटी पड़ी मिली किताबें। खबर कराहल क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले झरेर गांव के माध्यमिक विद्यालय से है, जहां शिक्षा मंदिर के संचालन का एक अलग ही नजारा देखने को मिला है। बता दें कि झरेर माध्यमिक विद्यालय में शिक्षक बच्चों की पढ़ाई कराने के समय पर मोबाइल चलाने में व्यस्त थे और बच्चे मैदान में खेल रहे थे और कुछ बच्चे दीवार फांद कर बाहर जा रहे थे। जैसे ही शिक्षक को पत्रकार आने का पता चला तो आनन फानन में पढ़ाई शुरू करवा दी गई। वहीं विद्यालय की कक्षाओं में एक दीवार पर सरस्वती वंदना लिखी हुई थी, उसी के नीचे सरस्वती रूपी किताबों का अपमान भी हो रहा था। किताबें फटी हुई अवस्था में इधर उधर पड़ी हुई थी। वहीं जिस क्लास में कुर्सी शिक्षक के बैठने के लिए होती है, उस पर बिछाने वाली टाट पुट्टी रखी हुई थी। और तो और बच्चों को क्लास में पढ़ाने की जगह बाहर बने पेशाब घर के गेट के सामने बदबू के बीच पढ़ाया जा रहा था। झरेर स्कूल के हेडमास्टर रामलखन रावत छुट्टी पर थे तो नहीं, पर स्कूल में भी नहीं मिले। वहां पर मौजूद अतिथि शिक्षक से जब हेडमास्टर रामलखन रावत के बारे में पूछा गया तो वह गोलमोल जवाब देते नजर आए। इसका मतलब साफ साफ था कि बिना छुट्टी लिए ही हेडमास्टर जी छुट्टी का आनंद ले रहे थे। मालूम करने पर पता चला कि स्कूल में पैंसठ बच्चे हैं, लेकिन बहुत कम ही बच्चे वहां उपस्थित थे, जिसमें से भी कुछ तो बहुत कम उम्र के बाहरी बच्चे भी भीड़ दिखाने के लिए बैठा लिए थे। झरेर के प्राथमिक विद्यालय में पढ़ाई के नाम पर सिर्फ खानपूर्ति की जा रही है। सवाल ये उठता है कि इस तरह शिक्षा के विभाग की लापरवाही के बीच कैसे ये बच्चे पढ़ पाएंगे और कैसे इन आदिवासी बच्चों का भविष्य सुधर पाएगा। कलेक्टर संजय कुमार के सख्त निर्देश के बाद भी आदिवासी क्षेत्रों के स्कूलों में ऐसी लापरवाही आए दिन देखने को मिलती है। आखिरकार कब ऐसे शिक्षकों पर ठोस कार्यवाही होगी।
अतिथि शिक्षक वर्ग दो। तो यहाँ आपके जो शिक्षक हैं, यहाँ पर एक ही शिक्षक है। एचएम कौन है?
एच एम से लाखन सिंह रावत।
लाखन जी। तो लाखन जी यहाँ पर क्यों नहीं है?
सर अभी हाल कोई काम था उनके गए थे।
नहीं, कैसे गए थे यहाँ स्कूल छोड़ करके? वो ऐसे कहीं कैसे काम से जा सकते हैं?
सर उनका कोई काम होगा?
नहीं तो स्कूल छोड़ करके बच्चों की शिक्षा पर इसका असर नहीं पड़ेगा अगर आज हो सकता है, या आप आज कह रहे हैं हो सकता है लाखन जी यहाँ आते ही ना हो।
क्यों सर क्यों नहीं आएंगे? रोज आते।
नहीं, रोज आते हैं, लेकिन स्कूल के वक्त जब अभी हम यहाँ मौजूद हैं तब तो यहाँ पर वो नहीं है।
अभी गए थे सर, अभी हाल गए, अभी हाल गए।
जी, ये तो आप कह रहे हैं, ये मुझे नहीं मालूम ना कि वो अभी गए हैं या सुबह सिग्नेचर करके गए हैं। इस तरह की लापरवाही शिक्षा विभाग में देखने को मिल रही है, या फिर ये मजदूरी करेंगे ये आदिवासी बच्चे जो हैं ये सही है।
सर पढ़ाई करा रहे देख लो आपके सामने। सर अब लगाएंगे ना बच्चे।
कितने बजे लगाते हैं अटेंडेंस?
बारह साढ़े बारह बजे का सर।
रोज साढ़े बारह बजे आप अटेंडेंस लगाते हैं। अटेंडेंस का समय क्या है?
ग्यारह बजे।
तो बारह साढ़े बारह पे क्यों लगाते हैं? या फिर साढ़े बारह पे नहीं लगा करके आप जब स्कूल से जाएंगे क्लोज टाइम पे तब अटेंडेंस लगा करके आप चले जाएंगे?
नहीं सर ऐसा नहीं।
अच्छा, कितने बच्चे आपके यहाँ पर रेगुलर पढ़ते हैं?
पैंसठ बच्चे सर हमारे यहाँ, तीस पैंतीस बच्चे रोज आते हैं।
तीस पैंतीस बच्चे यहाँ रोज आते हैं।
जी सर।
ठीक है, दूसरी एक चीज़ मैं जानना चाहूँ।